Hello friends, welcome to our channel let's discuss. Friends, आज हम आप सभी के लिए क्लास टेंथ का विज्ञान सब्जेक्ट का वर्कशीट नंबर थर्टी थ्री लेकर आए हैं। तो आइए इसे एक एक करके बेहतर तरीके से समझते हैं और इसके साथ मैंने सॉल्यूशन भी अटैच कर रखा है। तो दोस्तों, आप चैनल को लाइक करिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए ताकि उससे मुझे मोटिवेशन मिले और मैं आपको बेहतर से बेहतर कंटेंट प्रोवाइड करूं। ओके फ्रेंड्स, तो चलिए आज आपका वर्कशीट धातु और अधातु को ही फिर से कंटिन्यू किया जा रहा है। तो आपको इसमें करना क्या है, सबसे पहले आपको जो है ना रिएक्टिविटी सीरीज़ याद करनी है और ये रिएक्टिविटी सीरीज़ आप याद कर लेंगे तो आपके जो टेंथ क्लास में दो नंबर तो फिक्स हो गए, मतलब इस रिएक्टिविटी सीरीज से दो से चार नंबर आते हैं। तो सक्रियता श्रेणी कहते हैं, ठीक है दोस्तों। तो कौन किससे ज़्यादा ताकतवर है, ठीक है। पोटासियम जो है ना सोडियम से ज़्यादा ताकतवर है। तो ये देखिए यहाँ से ये ऊपर जाते जाते ये सारे ताकतवर है, ठीक है दोस्तों, और ये नीचे आते आते सबसे कम अभिक्रियाशील है। तो आप यहाँ देख पा रहे हैं, इसे आपको potassium, sodium, calcium, magnesium, aluminium, zinc, iron, जिस इसका एफी क्यों बोलते हैं, हम बोलते हैं आयरन बट एफी होता है, इसका लैटिन नाम है फेरस दोस्तों। पीबी इसको लेड बोलते हैं यानी सीसा, ये क्या है, प्लम्बम है इसका लैटिन नाम। हाइड्रोजन, कॉपर, हाइड्रोगायरा, मरकरी मतलब मरकरी है, हाइड्रोगायरा, एजी, औरम, ठीक है, इसको गोल्ड कहते हैं, ठीक है दोस्तों। तो ये आपको बेहतर तरीके से याद करना है और I hope आप इसे याद कर लेंगे, ठीक है। और याद कर लेंगे तो आपके बोर्ड के एग्ज़ाम में बहुत ही हेल्प मिलेगा। तो आइए इसे और बेहतर तरीके से समझते हैं। अम्ल के साथ धातु की अभिक्रिया कैसी होती है, धातु अम्ल, धातु प्लस तनु अम्ल के साथ लवण प्लस हाइड्रोजन देता है। क्या देता है, लवण प्लस हाइड्रोजन। जैसे देखिए सोडियम, एस का मतलब होता है दोस्तों सॉलिड स्टेट यानी ठोस अवस्था में। टू एच सी एल ये सल्फ्यूरिक अम्ल, हाइड्रोक्लोरिक एसिड है, ये तनु अम्ल होता है और ये एक को एक ही एक को सोल्यूशन यानी मिक्स होता है और ये एच गैस होता है, ठीक है, और H two gas G gas C S form में होता है। तो आपको इसमें करना क्या है, जो आपको इसे याद कर लेना है, ठीक है। ये आपको ये रिएक्शन जैसे धातु प्लस तनु सल्फ्यूरिक अम्ल से अभिक्रिया करता है तो लवण प्लस हाइड्रोजन होता है। ओके फ्रेंड्स, अब देखिए आपको करना क्या है इसमें। इसमें बेसिकली जो है ना, आपको जब धातुएं नाइट्रिक अम्ल के साथ अभिक्रिया करती है तब हाइड्रोजन गैस उत्सर्जित नहीं होता है, क्योंकि एच एन ओ थ्री यानी नाइट्रिक एसिड एक प्रबल ऑक्सीकारक गैस होता है जो कि उत्पन्न हाइड्रोजन को ऑक्सीकृत करके जल में परिवर्तित कर देता है एवं स्वयं नाइट्रोजन के किसी ऑक्साइड यानी H N O two O N O और एन ओ टू के अपचयित हो जाता है। जैसे मैग्नीशियम मैग्नीशियम एक और मैंगनीज जो है ना अति तनु अम्ल के साथ अभिक्रिया करके हाइड्रोजन गैस क्या करता है, रिलीज करता है। ठीक है, तो यहाँ आप इक्वेशन देख सकते हैं, ये बहुत ही अच्छा इक्वेशन है, इसे आपको लिखना चाहिए और अच्छे से इसे याद भी करना चाहिए। ठीक है दोस्तों, साइंस कुछ ऐसे टर्म्स होते हैं जिसको आपको याद करना होगा। ठीक है, अब देखिए अन्य धातु लवण विलयन के साथ धातु कैसे अभिक्रिया करती है। तो धातु अभिक्रिया कैसे करती है, तो धातु ए प्लस बी का लवण विलयन ए का लवण विलयन धातु प्लस बी। ठीक है, अगर देखिए यहाँ आयरन है प्लस कॉपर सल्फेट है ये, और उसके बाद फेरस ऑक्साइड हो गया प्लस ये कॉपर सॉलिड फॉर्म में हो गया। तो इस तरह से धातु क्या करती है, अभिक्रिया करती है। कैसे, ये देखिए ये आयरन है और ये सी यू है, तो सी यू को इसने क्या किया, डिस्प्लेस कर दिया। जैसे यहाँ मैं आपको दिखाना चाह रहा हूँ, देखिए यहाँ एफ ई जो है ना ये सॉलिड फॉर्म में था। ठीक है, तो ये यहाँ पे आकर के जो है ना दोस्तों, यहाँ आप देख रहे होंगे ये F E S O four जो है ना हो गया, और ये यहाँ से कॉपर को यहाँ डिस्प्लेस कर दिया। एक बार देखिए ऐसे कॉपर को यहाँ से देखिए यहाँ डिस्प्लेस कर दिया, क्योंकि कॉपर कमज़ोर है और ये आयरन यहाँ पे क्या किया, यहाँ पे इसका स्थान ले लिया कॉपर का। ठीक है दोस्तों, तो ये कैसे हुआ, अभिक्रिया सीरीज के द्वारा ही हुआ, रिएक्टिविटी सीरीज के थ्रू होता है। अब आपको यहाँ समझना है जो कॉपर सल्फेट में सोने तक की धातुएं एवं परिस्थिति में किसी अन्य पदार्थ से अभिक्रिया नहीं करता है। यही कारण है कि सोने जैसे धातु को आसानी से संरक्षित नहीं होता है और ऑक्साइड नहीं बनते हैं, जबकि जिंक, एल्युमिनियम, मैग्नीशियम, कैल्शियम आदि धातुएं आसानी से ऑक्साइड बनाता है। हाइड्रोजन एक गैस धातु है, लेकिन इसे भी सक्रिय श्रेणी में शामिल किया गया है क्योंकि यह धातुओं की सक्रियता की तुलना में करने में मददगार होता है। अब देखिए आप क्वेश्चन नंबर यहाँ एक एक करके डिस्कस करते हैं। तनु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल को अभिक्रियाशील धातु में मिलाने पर कौन सा सी गैस उत्पन्न होती है? जस्ते की तनु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल के साथ होने वाली अभिक्रिया लिखें। तो इसको अभिक्रिया को आपको क्या करना है दोस्तों, लिखना है अच्छे तरीके से। तो आइए इसको मैंने लिखा है, ठीक है, ये देखिए यहाँ आप देख पा रहे हैं, यहाँ देखिए तनु अम्ल के साथ अभिक्रिया करता है तो क्या होता है, जैसे जस्ते की तनु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल के साथ अभिक्रिया तो ये क्या बनाता है, देखिए जैसे जिंक सल ये सॉलिड स्टेट में ये एक्वस यानी सॉल्यूशन के फॉर्म में है, विलयन के फॉर्म में, ये zinc Z N C L two aqueous हो गया, हाइड्रोजन गैस यहाँ क्या होता है दोस्तों, रिलीज होता है। ठीक है, यहाँ क्या है, अच्छा तो आपको जो है ना क्या करना है, ये देखिए यहाँ भी है और यहाँ भी है, अर्थात जो है ना आपके जो क्वेश्चंस है दोस्तों, आपको क्या करना है, इसे क्या करना है, आपको याद करना है, समझना है। इसमें आप देखिए इसको मैंने इस, इसलिए अलग से कर दिया है ताकि आपको क्या पता चले इसमें जो है ना दोस्तों। देखिए इसमें आपको जो है ना ये इस सारणी को धातु ए बी सी के संबंधित उत्तर दीजिए। इसमें देख कर कि कौन अभिक्रियाशील है कौन कम है, ठीक है। अब देखिए क्वेश्चन नंबर हम सेकंड पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सेकंड है हमारा, आ, क्या होता है जब कॉपर सिल्वर नाइट्रेट घोल के साथ अभिक्रिया करता है। कॉपर सिल्वर नाइट्रेट जब घोल के साथ अभिक्रिया करता है तो क्या होता है, तो देखिए यहाँ कॉपर नाइट्रेट सिल्वर नाइट्रेट के घोल के से सिल्वर को विस्थापित करके कॉपर नाइट्रेट बना देता है और सिल्वर नीचे तले में बैठ जाता है, यानी कॉपर सल्फेट और सिल्वर नाइट्रेट के साथ अभिक्रिया करके ये कॉपर को विस्थापित कर, कर देता है और उसके बाद जो है ना सिल्वर नाइट्रेट बना लेता है और ये एजी सॉलिड के फॉर्म में होता है, ठीक है दोस्तों। अब हम क्वेश्चन नंबर थर्ड देखेंगे। क्वेश्चन नंबर थर्ड यहाँ देखिए, क्वेश्चन नंबर थर्ड है हमारा, कॉपर सल्फेट का विलयन लोहे के बर्तन में रखा गया था। कुछ दिन के बाद लोहे के बर्तन में बहुत छेद हो गए, जो कि जो अभिक्रिया हुई उसका समीकरण लिखिए। तो आइए इसका समीकरण हम लिखते हैं। थर्ड है दोस्तों, देखिए ऐसे लोहे के कॉपर सल्फेट के साथ अभिक्रिया करने के कारण हुआ, लोहा कॉपर सल्फेट के साथ अभिक्रिया करके आयरन सल्फेट बना लेता है और ये एफ ई सॉलिड फॉर्म में होता है, C U S O four aqueous form में, तो F E S O four ये एक्वस एक्वस यानी विलयन इसको कहते हैं, ठीक है दोस्तों, ये विलयन के फॉर्म में, और ये सी यू ये गैस के फॉर्म में होता है कॉपर सल्फेट। अब क्वेश्चन नंबर फोर्थ देखते हैं, धातु बी से अधिक अभिक्रियाशील, यानी क्वेश्चन नंबर फोर्थ हम देखते हैं और क्वेश्चन नंबर फोर्थ का आंसर करते हैं, ठीक है दोस्तों। अब देखिए क्वेश्चन नंबर फोर्थ भी है इसमें, क्वेश्चन नंबर फोर्थ गया कहाँ, एक सेकेंड आपको मैं दिखा रहा हूँ। यहाँ देखिए आपका क्वेश्चन नंबर फोर्थ ये रहा, ये क्वेश्चन नंबर फोर्थ है। ये सारे क्वेश्चंस का आंसर एक एक करके जो है ना, सबसे अधिक अभिक्रियाशील धातु कौन सी है, धातु बी को कॉपर सल्फेट में विलयन में डाला गया तो क्या होगा, धातु ए बी सी एवं डी को अभिक्रियाशील के घटते क्रम में व्यवस्थित कीजिए। तो आइए इसे देखते हैं। तो ये देखिए आपको क्या करना है, इसमें सिर्फ इसे उतार लेना है आपको। धातु बी सबसे अधिक अभिक्रियाशील धातु है। धातु बी क्योंकि कॉपर से अधिक अभिक्रियाशील होता है तो यह कॉपर को विस्थापित कर देता है। और ये बढ़ते क्रम में देखिए सबसे पहले बी होगा, उसके बाद ए होगा, उसके बाद सी होगा, उसके बाद डी होगा। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। Thank you दोस्तों, thanks a lot for watching this video. Thank you.